हे गाइस, कैसे हो आप सभी? आशा करती हूँ सभी अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे। स्वागत करती हूँ मैं आप सभी का अपने YouTube channel study with Deepa Saini में। और जैसा कि आप जानते हो, हम NCERT पढ़ रहे हैं Geography की, और NCERT की इलेवेंथ क्लास की बुक में ये चैप्टर थ्री है। इसका पार्ट वन हम इससे पहले वीडियो में कर चुके हैं। आज की वीडियो में हम जो अपना हाफ चैप्टर बचा हुआ है उसको कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो आप पहले पार्ट में इन सारी चीज़ों को पढ़ चुके हो, हिमालय की नदियों को, सिंधु सिंधु नदी तंत्र जिसमें हम कम्प्लीटली स्टडी कर चुके हैं। और आज की क्लास हमारी शुरू होने वाली है गंगा नदी तंत्र से। बट इससे पहले प्लीज़ जल्दी से एक लाइक और शेयर कर दो। आपके लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं, थोड़ी सी आपकी मेहनत भी होनी चाहिए ना, तो लाइक शेयर कर दो और सब्सक्राइब कर लो मेरे चैनल को अगर आप NCERT पढ़ना चाहते हो तो, इलेवेंथ की और ट्वेल्थ की, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास गंगा नदी तंत्र। जो गंगा नदी है वो आपकी उत्तराखंड राज्य में, जो थोड़ा बड़ा कर लेते हैं, शॉर्ट में चीज़ें क्लियर दिखती नहीं है। तो जो गंगा नदी तंत्र है, गंगा नदी तंत्र भारत की सबसे महत्वपूर्ण नदी है। उत्तराखंड राज्य के उत्तरकाशी जिले में गोमुख के निकट गंगोत्री हिमनद से 3900 मीटर, यहाँ पे 3900 मीटर दिया हुआ है, वैसे बाकी बुकों में आपको 6600 मीटर में दिखाई देगी गंगा के गोमुख, जो गंगोत्री हिमनद है ना, ग्लेशियर, उसकी हाइट। तो गंगोत्री हिमनद यानी जहाँ से गंगा निकलती है वहाँ पर गंगा किस नाम से जानी जाती है? भागीरथी। स्टार्टिंग से ही गंगा नाम नहीं पड़ता, पहले भागीरथी के नाम से जानते हैं। और कहते हैं शास्त्रों के अनुसार कि भागीरथ ही गंगा को लाए थे, जहाँ जहाँ वो उन्होंने अपने पाँव रखे उनके पीछे पीछे वहीं से गंगा बह चली। तो मध्य और लघु हिमालय श्रेणियों को काट कर तंग महाखंडों से गुजरती है, कैनियंस बनाती है गंगा नदी। देवप्रयाग में, देवप्रयाग में कौन कौन सी रिवर मिलती है? भागीरथी और अलकनंदा। तो एग्जाम में क्वेश्चन ऐसे आएगा, भागीरथी प्लस अलकनंदा कौन सा प्रयाग? देवप्रयाग। और जब ये दोनों मिल जाती है उसके बाद से ही गंगा का नाम गंगा पड़ता है। जो ये अलकनंदा रिवर है ये आपके बद्रीनाथ के ऊपर सतोपथ एक ग्लेशियर है, सतोपथ ग्लेशियर से निकलती है। अलकनंदा ये भी दो जल धाराओं से मिलकर बनी है, एक धौली एक विष्णु। धौली और विष्णु गंगा धाराओं से मिलकर बनी है अलकनंदा नदी, और अलकनंदा और भागीरथी से मिलकर बनी है हमारी गंगा। अब अलकनंदा की एक छोटी सी रिवर और है पिंडार, और पिंडार और अलकनंदा जब दोनों आपस में मिलते हैं तो किस एरिया में मिलते हैं? कर्ण प्रयाग में। तो कर्ण प्रयाग में कौन सी दो रिवर मिलती है? अलकनंदा प्लस पिंडार। नेक्स्ट, जब मंदाकिनी में काली गंगा मिल जाती है तो किस स्थान पर मिलती है? रुद्रप्रयाग में। मंदाकिनी में काली गंगा रुद्रप्रयाग स्थान पर मिलती है। गंगा नदी हरिद्वार से मैदानों में प्रवेश करती है और यह पहले दक्षिण की ओर और फिर दक्षिण पूर्व की ओर फिर से दक्षिण पूर्व की ओर बहती है गंगा नदी, ठीक है? तो दक्षिण पूर्व की ओर बहती है गंगा नदी और अंत में दक्षिण मुखी होकर दो धाराओं में यानी भागीरथी और हुगली, भागीरथी और हुगली में भी बट जाती है गंगा। इसकी लंबाई 25 25 किलोमीटर है, 2525। उत्तराखंड में 110 किलोमीटर उत्तराखंड से निकलती है, यूपी में बहती है 1450, बिहार में 445 और पश्चिम बंगाल में 520 किलोमीटर लंबा मार्ग तय करती है गंगा नदी। तो गंगा नदी आपकी किस राज्य में सबसे अधिक लंबाई में बहती है? यूपी में, उत्तर प्रदेश में 1450 किलोमीटर की लंबाई में। गंगा द्रोणी केवल भारत में लगभग 8.6 लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैली हुई है और यह भारत का सबसे बड़ा अपवाह तंत्र भी माना जाता है। उत्तर में हिमालय से निकलने वाली बारहमासी यानी अनित्यवाही नदियां और दक्षिण में प्रायद्वीप से निकलने वाली जो अनित्यवाही नदियां है ना, ठीक है, तो हिमालय से तो आपकी बारहमासी निकलती हैं और ठीक है, हिमालय से हमारी बारहमासी यानी बारह के बारह महीने बहने वाली रिवर, और अनित्यवाही यानी कुछ छोटी छोटी रिवर, और उसके अलावा प्रायद्वीप से आपकी अनित्यवाही रिवर जो कि आपके मानसून में ही जिनमें पानी आता है बाद में सूख जाती है प्रायद्वीपीय भारत की, तो वो सारी की सारी गंगा में मिल जाती है उसकी सहायक नदी के रूप में। सोन, सोन नदी इसके किनारे पर मिलने वाली प्रमुख सहायक नदी है, दाहिने किनारे पर गंगा के। बाएं तट पर गंगा की सहायक नदियां रामगंगा, गोमती, घाघरा, गंडक, कोसी, महानंदा दाएं तट, बाएं तट पर यानी गंगा के उत्तर की ओर कौन सी रिवर बहती है? रामगंगा, गोमती, घाघरा, गंडक, कोसी, महानंदा, ये वाली। सागर द्वीप के निकट यह नदी अत्यंत बंगाल की खाड़ी में जा मिलती है। यमुना गंगा की सबसे पश्चिमी और सबसे लंबी सहायक नदी है यमुना गंगा की, और इसका स्रोत यमुनोत्री हिमनद से निकलती है यमुना, और हरियाणा की भी पूर्वी सीमा बनाती है ना यमुना। और हिमालय में बंदरपूंछ श्रेणी के पश्चिमी ढाल से 6316 मीटर की ऊंचाई पर, तो बंदरपूंछ श्रेणी के पश्चिमी ढाल से यमुना नदी का स्रोत माना जाता है, ठीक है, 6316 मीटर की ऊंचाई पर। इलाहाबाद में ये गंगा से मिल जाती है। प्रायद्वीपीय पठार से निकलने वाली आपकी चंबल, सिंध, बेतवा, केन, ये सारी की सारी इसके दाहिने तट पर मिलती है, किसके? यमुना के। जबकि हिरण, रिंद, सेंगर, वरुणा आदि नदियां भी इसके बाएं तट पर मिलती है। तो ये सारी की सारी आपकी यमुना की सहायक नदियां हैं, चंबल, सिंध, बेतवा, केन, हिरण, रिंद, सेंगर, वरुणा। इनका अधिकांश जल सिंचाई योजना उद्देश्यों के लिए पश्चिमी और पूर्वी यमुना नहरों और आगरा नहर में मिलता है, ठीक है। नेक्स्ट आती है आपकी चंबल नदी। यमुना के बाद चंबल जो कि यमुना की सहायक नदी है, मध्य प्रदेश के मालवा पठार में मुहू के निकट से निकलती है। उत्तर की ओर होकर एक महाखंड से बहती हुई राजस्थान के कोटा में पहुंचती है और इस पर एक सागर भी बनाया हुआ है भाई, गांधी सागर बांध। इसके बाद कोटा से यह बूंदी, सवाई माधोपुर, धौलपुर होती हुई यमुना नदी में मिल जाएगी।
चंबल से एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यही आता है कि चंबल अपनी उत्खात भूमि वाली भू आकृति के लिए प्रसिद्ध है, जिसे चंबल खंड कहते हैं या चंबल के बीहड़ भी कहते हैं। भाई क्या? बीहड़, चंबल के बीहड़, ठीक है, चंबल के बीहड़। एग्जाम में क्वेश्चन ऐसे आता है कौन सी रिवर अपने उत्खात के लिए फेमस है या कौन सी रिवर बीहड़ बनाती है, तो उसका आंसर रहेगा आपकी चंबल नदी। ठीक है, नेक्स्ट आती है गंडक। गंडक नदी दो धाराएं में बढ़ जाती है, काली गंडक और आपकी दो, काली गंडक और त्रिशूल गंगा के मिलने से बनती है गंडक नदी। अब यह नेपाल हिमालय में तो धौलीगिरी और माउंट एवरेस्ट के बीच से निकलती है। जो नेपाल हिमालय है, हिम, यानी नेपाल में हिमालय का जो पोर्ट पार्ट है ना, वहाँ पर धौलागिरी और माउंट एवरेस्ट के बीच में से निकलती है आपकी गंडक नदी। मध्य हिमालय को अपवाहित करती है और बिहार के चंपारण जिले में यह गंगा मैदान में प्रवेश करती है और पटना के निकट सोनपुर में गंगा नदी में जाकर मिल जाती है गंडक नदी। इसके बाद नेक्स्ट रिवर आती है हमारी घाघरा नदी। घाघरा नदी आपकी मापचा चुंगो हिमनद से निकलती है और तीला, सेती, बेरी ये सारी इसकी सहायक नदियां हैं। और इसके बाद एक गोर्ज का निर्माण करते हुए, एक महाखंड का निर्माण करते हुए पर्वतों से बाहर निकलती है घाघरा नदी। शारदा नदी काली और काली गंगा इससे मैदान में मिलती है और छपरा में या फिर गंगा में मिल जाती है। तो शारदा नदी किस पर किससे मिलती है? घाघरा नदी से, काली गंगा के नाम से या काली के नाम से मैदानी एरिया में इससे मिल जाती है। नेक्स्ट आती है कोसी नदी। कोसी एक आपकी पूर्ववर्ती नदी है। इसका स्रोत तिब्बत में माउंट एवरेस्ट के उत्तर में है, जहां से इसकी मुख्य धारा अरुण मिलती है। नेपाल में मध्य हिमालय को पार करने के बाद पश्चिम की ओर से सोन कोसी और पूर्व की ओर से तमुर कोसी इसमें मिलती है। अरुण नदी से मिलकर यह सप्त कोसी बनाती है। क्या बनाती है? सप्त कोसी बनाती है अरुण नदी से मिलकर। इसको याद रखना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बिहार का शोक भी कहलाती है शोक कोसी नदी। नेक्स्ट आता है रामगंगा नदी। गैरसैंण के निकट गढ़वाल की पहाड़ियों से निकलने वाली एक छोटी नदी है रामगंगा। शिवालिक को पार करने के बाद अपना मार्ग दक्षिण पश्चिम दिशा की ओर बनाती है और उत्तर प्रदेश में नजीबाबाद के निकट मैदानी एरिया में प्रवेश कर जाती है और कन्नौज के निकट गंगा में मिल जाती है रामगंगा। तो गढ़वाल की पहाड़ियों से निकली और then बहती हुई यूपी में मैदानों में प्रवेश किया और कन्नौज के निकट गंगा में मिल गई रामगंगा। नेक्स्ट आती है आपकी दामोदर रवि, दामोदर नदी। तो ये भ्रंश घाटी से होती हुई हुगली नदी में जा गिरती है। तो भारत में नर्मदा ताप्ती के अलावा आपकी दामोदर नदी भी है जो भ्रंश घाटी से होकर बहती है। बराकर, बराकर इसकी मुख्य सहायक नदी है। कभी बंगाल का शोक कहे जाने वाली इस नदी को दामोदर घाटी कॉरपोरेशन के एक बहुउद्देशीय तो एक कभी बंगाल का शोक के नाम से जानी जाती थी आपकी ये दामोदर नदी, और अब दामोदर घाटी कॉरपोरेशन द्वारा इस परियोजना को वश में कर लिया गया है। शारदा और सरयू नदी का जो उद्गम है वो नेपाल हिमालय में। नेक्स्ट आती है शारदा और सरयू नदी। शारदा का ही दूसरा नाम है सरयू, और आपका अयोध्या जो सिटी है वो सरयू नदी के किनारे पर ही है। तो इसका उद्गम नेपाल हिमालय में मिलाम मिलाम हिमनद में है, और जहाँ पर इसे गोरी गंगा के नाम से भी जाना जाता है। भारत नेपाल की सीमा के साथ बहती हुई इसे काली या चायक के नाम से भी जाना जाता है शारदा को, और घाघरा नदी में मिल जाती है। अभी अभी हमने ऊपर पढ़ा था, ठीक है, घाघरा नदी में मिलती है ना आपकी कौन ये शारदा रिवर। नेक्स्ट आती है गंगा की एक और अन्य सहायक छोटी सी नदी महानंदा, जो कि दार्जिलिंग की पहाड़ियों से निकलती है। दार्जिलिंग आपका पश्चिम बंगाल में पड़ता है और यह नदी पश्चिम बंगाल में गंगा के बाएँ तट से मिलने वाली अंतिम सहायक नदी है। तो गंगा के बाएँ तट यानी गंगा के जो बाएँ तट पर मिलती है ना, तो ये गंगा की बिल्कुल अंतिम लास्ट रिवर मानी जाती है। अब इसके बाद नेक्स्ट आता है हमारा, नेक्स्ट आती है गंगा के दक्षिणी तट पर एक और सोन नाम की रिवर है दक्षिण में, जो अमरकंटक पठार से निकलती है और पठार के उत्तरी किनारे पर जलप्रपातों की श्रृंखला बनाती हुई यह रिवर जलप्रपातों की श्रृंखला बनाती हुई यह नदी पटना से पश्चिम में आरा के पास गंगा नदी में ही मिल जाती है। तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस सोन के बारे में याद रखना, ये एक बड़ी सहायक नदी है गंगा की, अमरकंटक की पहाड़ियों से निकलती है। नेक्स्ट आता है आपका ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र। तो ये था भाई हमारा गंगा नदी तंत्र, जिसमें हमने गंगा की सहायक नदियां पढ़ी और गंगा को भी पढ़ा। तो पहले गंगा और उसकी रामगंगा, घाघरा, गोमती, गंडक, कोसी, ठीक है, सोन नदी, चंबल नदी, यमुना नदी, इन सबको हमने स्टडी किया गंगा नदी तंत्र में। नेक्स्ट है हमारा ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र। ये भी विश्व की सबसे बड़ी नदियों में से एक है ब्रह्मपुत्र नदी। मानसरोवर झील के निकट चेमांग युगडुग हिमनद से निकलती है, ग्लेशियर से निकलती है ब्रह्मपुत्र। यहाँ से पूर्व दिशा में अनुदैर्ध्य रूप में बहती हुई दक्षिणी तिब्बत के शुष्क और समतल मैदान में 1200 किलोमीटर की लंबी दूरी तय करती है। तिब्बत में इसे सांगपो के नाम से जाना जाता है। ये एग्जाम में बार बार रिपीटेड क्वेश्चन है, बार बार रिपीट होता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। सांगपो के नाम से जानी जाती है ब्रह्मपुत्र नदी तिब्बत के अंदर, और इसका मीनिंग होता है शोधक। जैसे हम यहाँ पर गंगा को पवित्र मानते हैं ना, वैसे ही तिब्बत में ब्रह्मपुत्र नदी को पवित्र माना जाता है। तिब्बत के रांगो सांगपो इसके दाहिने तट पर एक प्रमुख सहायक नदी है। मध्य हिमालय में नामचा बारवा के निकट एक गहरे महाखंड का निर्माण करती हुई, यानी एक गोर्ज का निर्माण करती है ये नामचा बारवा आपका अरुणाचल प्रदेश में पड़ता है भारत में। तो वहाँ पर भारत के पूर्वी तट पर, पूर्वी राज्य में, बिल्कुल उत्तर पूर्वी राज्य है, तो वहाँ पर ये एक गोर्ज का निर्माण करती है। ये क्वेश्चन आता है एग्जाम में, कौन सी नदी भारत के उत्तर पूर्वी राज्यों में गोर्ज का निर्माण करते ब्रह्मपुत्र। हिमालय के गिरिपाद में इसे शीशंग या दिशंग के नाम से भी जाना निकलती है ये। अरुणाचल प्रदेश में, अरुणाचल प्रदेश में सादिया कस्बे के पश्चिम में यह नदी भारत में प्रवेश करती है और दक्षिण पश्चिम दिशा में बहते हुए बाएँ तट पर इसकी प्रमुख सहायक नदियाँ हैं दिबांग, सिकोंग और लोहित। ये सारी ब्रह्मपुत्र के नाम ब्रह्मपुत्र की सहायक नदियाँ हैं और इसी के बाद असम के अंदर ब्रह्मपुत्र ब्रह्मपुत्र के नाम से जानी जाती है। तो अरुणाचल प्रदेश में इसे दिहांग नदी के नाम से जानते हैं। कई बुक में आपको दिबांग भी देखने को मिलेगा। भारत में ब्रह्मपुत्र का नाम ब्रह्मपुत्र असम राज्य से पड़ता है, इसको याद रखना। असम घाटी में अपनी 750 किलोमीटर की यात्रा में ब्रह्मपुत्र में कई असंख्य सहायक नदियाँ आकर मिल जाती है और इसके बाएँ तट की प्रमुख सहायक नदियाँ हैं बूढ़ी दिहंग, धनसिरी जो कि दक्षिण में है, जबकि दाएँ तट की मिलने वाली सहायक नदियाँ सुबनसिरी, कामेंग, मानस, सकोस। तो बाएँ तट की है बूढ़ी दिहंग और धनसिरी और इसके दाएँ तट की है सुबनसिरी, कामेंग, मानस, संकोश। सुबनसिरी जिसका उद्गम तिब्बत में ही है, एक पूर्ववर्ती नदी है ब्रह्मपुत्र की तरह। ब्रह्मपुत्र नदी बांग्लादेश में एंट्री करती है और फिर दक्षिण दिशा में बहती है। बांग्लादेश में एक और रिवर इसके दाहिने किनारे पर आकर मिलती है जिसका नाम है तिस्ता नदी। और इसके बाद जब तिस्ता नदी ब्रह्मपुत्र में मिल जाती है तब ब्रह्मपुत्र का नाम पड़ता है जमुना। तो ब्रह्मपुत्र का नाम जमुना कब पड़ता है? जब ब्रह्मपुत्र प्लस तिस्ता नदी, तब नाम पड़ेगा जमुना। और फिर यह नदी पद्मा के साथ मिलकर, गंगा जो नदी है ना, गंगा का नाम बांग्लादेश के अंदर पद्मा के नाम से जानी जाती है। तो फिर पद्मा के साथ मिलकर बंगाल की खाड़ी में, बंगाल की खाड़ी में जा गिरती है ब्रह्मपुत्र नदी। ब्रह्मपुत्र नदी बाढ़, मार्ग परिवर्तन मार्ग परिवर्तन और तटीय अपरदन के लिए भी जानी जाती है। ऐसा इसलिए क्योंकि इसकी अधिकतर सहायक नदियाँ बड़ी है और इसके जल ग्रहण क्षेत्रों में भारी वर्षा के कारण अधिक अवसाद आकर बहकर आ जाता है। नेक्स्ट आती है तो ये था भाई आपका ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र, जिसमें पूरा आपने ब्रह्मपुत्र नदी को स्टडी किया, कैसे कैसे ब्रह्मपुत्र नदी बहती है और कैसे क्या होता है। अब पढ़ेंगे हम प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र, यानी दक्षिण भारत की नदियां पढ़ेंगे इसके अंतर्गत। प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र हिमालय अपवाह तंत्र से भी पुराना है, इसको याद रखना, ये बहुत पुराना है। यह तथ्य नदियों की प्रौढ़ावस्था और नदी घाटियों की चौड़ा और उथला होने से प्रमाणित होता है। तो किससे पता चलता है कि जो नदी की जो घाटियाँ है ना वो बहुत चौड़ी है और उथली है, और ये चीज़ हमें बताती है कि नदियाँ काफ़ी टाइम से बह रही है, काफ़ी पुरानी है, हिमालय से भी पुरानी। तो पश्चिमी तट के निकट पश्चिमी घाट बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली प्रायद्वीपीय नदियाँ और अरब सागर में गिरने वाली छोटी नदियों के बीच जल विभाजक का काम करता है, ठीक है। और नर्मदा और ताप्ती को छोड़कर बाकी सारी रिवर्स पश्चिम से पूर्व दिशा में बहती है और प्रायद्वीप के उत्तर भाग से निकलने वाली चंबल, सिंध, बेतवा, केन और सोन, ये सारे आपकी गंगा नदी तंत्र में चली गई थी, जहां पर हमने इनको पढ़ा भी था।
प्रायद्वीप के अन्य प्रमुख नदी तंत्र महानदी, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी है। प्रायद्वीपीय नदियों की एक विशेषता है कि ये एक सुनिश्चित मार्ग पर चलती है, कोई मियांडर्स नहीं बनाती और बारहमासी नहीं है भाई, मानसून के टाइम पर इनमें पानी आता है, then ये गर्मियों में कई बार सूख भी जाती हैं। और भ्रंश घाटियों में बहने वाली आपकी नर्मदा और ताप्ती जो रिवर है वो इनका अपवाद है। नेक्स्ट आता है अपु प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र का उद विकास। अति प्राचीन काल की तीन प्रमुख भूगर्भिक घटनाओं ने आज के प्रायद्वीपीय भारत के अपवाह तंत्र को स्वरूप प्रदान किया है। आरंभिक टर्शियरी काल के दौरान प्रायद्वीप के पश्चिमी पार्श्व का अवतलन हो गया, धसाव हो गया, जिससे वो समुद्र तल से नीचे चला गया था। तो इसका मूल जल संभर के दोनों और नदी की समानता सम्मित योजना में गड़बड़ हो गई थी। तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। हिमालय में होने वाले उत्थान के कारण जो प्रायद्वीपीय खंड है इसके उत्तरी भाग का अवतलन हुआ और भ्रंश द्रोणियों का भी, ये आपको ये दिखाया गया कि कैसे जो आपकी प्रायद्वीपीय पठार बना और कैसे हिमालय का मैदान और इनके बीच में भ्रंश घाटियों का निर्माण हुआ, दरारें पड़ी, जलोढ़ मिट्टी का मैदान बना। तो ये इस चीज़ को डिस्क्राइब यहाँ पर किया गया है। नेक्स्ट आता है प्रायद्वीपीय नदी तंत्र। प्रायद्वीपीय नदी तंत्र पढ़ते हैं अब हम। प्रायद्वीपीय अपवाह में अनेक नदी तंत्र है। प्रमुख प्रायद्वीपीय नदी तंत्रों का विवरण इस प्रकार है। महानदी छत्तीसगढ़ के रायपुर जिले में सिवा सिवाहा महानदी जो रिवर है सिहा, सिहावा के निकट निकलती है और उड़ीसा में बहती हुई अपना जल बंगाल की खाड़ी में विसर्जित कर देती है। आठ सौ इक्यावन किलोमीटर लंबी है। जल ग्रहण क्षेत्र 1.42 लाख वर्ग किलोमीटर है। इसके निचले भाग में नो संचालन भी होता है और इस नदी की जो अपवाह द्रोणी का तिरपन प्रतिशत भाग मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में और सैंतालीस प्रतिशत भाग उड़ीसा राज्य में फैला हुआ है। गोदावरी सबसे बड़ा प्रायद्वीपीय नदी तंत्र मानी जाती है ये रिवर। इसे दक्षिण की गंगा भी कहते हैं गोदावरी को, दक्षिण की गंगा, और इसके साथ साथ वृद्ध गंगा, बूढ़ी गंगा, वृद्ध गंगा के नाम से भी जानी जाती है गोदावरी नदी। महाराष्ट्र में तो ये याद रखना भाई, गोदावरी आपकी दक्षिण भारत की सबसे लंबी रिवर्स भी कही जाती है। इसे दक्षिण की गंगा के नाम से भी जानते हैं गोदावरी को, वृद्ध गंगा भी कहते हैं। महाराष्ट्र में नासिक जिले से निकलती है, बंगाल की खाड़ी में फिर अपने पानी को विसर्जित कर देती है। इसकी सहायक नदियाँ जो है महाराष्ट्र में, मध्य प्रदेश में, छत्तीसगढ़ में, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश सभी राज्यों से गुजरती है। एक हज़ार चार सौ पैंसठ किलोमीटर लंबी है गोदावरी, दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी, जिसका जल ग्रहण क्षेत्र तीन पॉइंट तेरह लाख वर्ग किलोमीटर है। अपने जल ग्रहण क्षेत्र का उनचास प्रतिशत भाग महाराष्ट्र में, बीस प्रतिशत आपके मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में और शेष भाग आंध्र प्रदेश में पड़ता है। इसकी मुख्य सहायक नदियों में से जो पेन गंगा, इंद्रावती, प्राणहिता और मंजीरा, ये सारी की सारी इसकी सहायक नदियां हैं। किसकी? गोदावरी की। पोलावरम के दक्षिण में इसके मार्ग के निचले भागों में बाढ़ भी आती है। गोदावरी एक सादृश्य प्रपात यानी वाटरफॉल का भी निर्माण करती हैं और इसके डेल्टाई भाग में नो संचालन संभव है और कई धाराओं में बटकर एक बड़े डेल्टा का भी एंड में निर्माण करती है गोदावरी नदी। नेक्स्ट आती है कृष्णा नदी। कृष्णा नदी पूर्व दिशा में बहने वाली एक प्रमुख नदी, दूसरी बड़ी प्रायद्वीपीय नदी भी कही जाती है। सह्याद्री में महाबलेश्वर के निकट निकलती है। कुल लंबाई 1401 किलोमीटर। कोयना, तुंगभद्रा, भीमा, ये सारी की सारी सहायक नदियाँ पीजीटी लेवल में इस भीमा से बहुत क्वेश्चन आता है कि भीमा किस नदी की सहायक नदी है, तुंगभद्रा किसकी है, कोयना किसकी है। तो कृष्णा की सहायक नदियाँ एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछी जाती है पीजीटी लेवल पर, D triple S P, K V S वगैरह में, तो इसको अच्छी तरह से पढ़ लेना। और इस नदी के कुल जल ग्रहण क्षेत्र का 27 प्रतिशत महाराष्ट्र में, 44 प्रतिशत कर्नाटक में और उनतीस प्रतिशत आंध्र प्रदेश में पड़ता है। नेक्स्ट आती है आपकी कावेरी रिवर। कर्नाटक के कोडागु जिले में ब्रह्मगिरी, ब्रह्म, ब्रह्मगिरी पहाड़ियों से, ब्रह्मगिरी पहाड़ियों से निकलती है आपकी कावेरी नदी। और इसकी जो टोटल लंबाई की बात करें तो 800 किलोमीटर है और इक्यासी हज़ार एक सौ पचपन वर्ग किलोमीटर क्षेत्र को अपवाहित करती है और प्रायद्वीप की अन्य नदियों की अपेक्षा कम उतार चढ़ाव है। बिल्कुल साउथ में है ये कावेरी भारत के। और इसके ऊपरी जल ग्रहण क्षेत्र में दक्षिण पश्चिम मानसून यानी गर्मी से और निम्न क्षेत्रों से सर्दी से वर्षा होती है, ठीक है। तो ऊपर वाले एरिया की बात करें तो दक्षिण, गर्मियों में तो दक्षिण पश्चिम मानसून से पानी आ जाता है और सर्दियों में लौटते हुए मानसून से उत्तर पूर्वी मानसून से भी वर्षा हो जाती है। तो इस नदी की द्रोणी का तीन प्रतिशत भाग केरल में, इकतालीस प्रतिशत भाग कर्नाटक में और छप्पन प्रतिशत भाग तमिलनाडु में पड़ता, पड़ता है। इसकी प्रमुख सहायक नदियां हैं काबिनी, भवानी और अमरावती, ठीक है। नेक्स्ट आती है आपकी नर्मदा नदी। नर्मदा अमरकंटक पठार के पश्चिमी भाग से, अमरकंट, अमरकंटक जो पठार है ना, अमरकंटक पठार की पश्चिमी पार्श्वों से लगभग एक हजार सत्तावन मीटर की ऊंचाई से निकलती है नर्मदा नदी। दक्षिण में इसके सतपुड़ा पर्वत है और उत्तर में विंध्याचल। तो इन दोनों पर्वतों के बीच में है ये सतपुड़ा और विंध्याचल पर्वतों के बीच में। भ्रंश घाटी से बहती है, संगमरमर की चट्टानों में खूबसूरत आपके गोर्ज बनाती है और जबलपुर के निकट धुआंधार जलप्रपात भी बनाती है नर्मदा नदी। लगभग 1312 किलोमीटर दूरी तक बहने के बाद भड़ोच के दक्षिण में अरब सागर में जा मिलती है और 27 किलोमीटर लंबा जवार नद मुख बनाती है। और सरदार सरोवर परियोजना, ये परियोजना आपकी नर्मदा नदी पर ही है। नर्मदा नदी इज़ मोस्ट इम्पोर्टेंट आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए। एग्जाम में नर्मदा रिवर से बहुत बार क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट आती है ताप्ती। नर्मदा नदी के पैरेलल ही बहती है ताप्ती नदी। पश्चिम दिशा से बहने वाली एक अन्य महत्वपूर्ण नदी है। मध्य प्रदेश में बैतूल जिले में मुल्ताई से निकलती है। एक बार तो इसका उद्गम पूछा गया था पीसीटी लेवल पर ताप्ती नदी का, तो बैतूल जिले से मुल्ताई नामक जगह से निकलती है। 724 किलोमीटर लंबी है और पैंसठ हज़ार एक सौ।
वर्ग किलोमीटर क्षेत्र को अपवाहित करती है। अपने अपवाह क्षेत्र का उनासी प्रतिशत भाग महाराष्ट्र में, पंद्रह प्रतिशत मध्य प्रदेश में और छह प्रतिशत गुजरात में पड़ता है ताप्ती नदी का। नेक्स्ट आती है अरावली के पश्चिम में लूनी नदी। राजस्थान का सबसे बड़ा नदी तंत्र माना जाता है लूनी नदी को, राजस्थान का सबसे बड़ा लूनी नदी। यह पुष्कर के निकट दो धाराओं में बढ़ जाती है, एक तो सरस्वती के नाम से बहती है, एक सागरमती के रूप में उत्पन्न होती है, वहां पर बहती है और गोविंदगढ़ के निकट आपस में मिल जाती है। यहाँ से यह नदी अरावली पहाड़ियों से निकलती है और लूनी कहलाती है। तलवाड़ा तक पश्चिम दिशा में बहती है और उसके बाद दक्षिण पश्चिम दिशा में बहती हुई कच्छ के रण में जा मिलती है लूनी नदी। तो ये जो नदी तंत्र है छोटा सा ही है, ज़्यादा बड़ा नहीं है। नेक्स्ट आती है आपकी पश्चिम की ओर बहने वाली छोटी छोटी नदियाँ। अरब सागर की ओर बहने वाली नदियों का जो जलमार्ग है वो छोटा है। इनका मार्ग छोटा क्यों है? तो भाई ये ज़्यादा लंबी रिवर्स नहीं आएंगी आपकी पश्चिम की ओर बहने वाली रिवर्स में। तो गुजरात की कुछ छोटी छोटी नदियाँ आती हैं, जैसे शेत्रुंजी एक ऐसी ही नदी है जो अमरावली जिले में ढलकहावा से निकलती है। भद्रा नदी राजकोट, गुजरात के राजकोट जिले के अनी याली गांव के निकट से निकलती है। ढाढर नदी पंचमहल जिले के घंटार गांव से निकलती है। साबरमती और माही ये सारी गुजरात की दोनों की दोनों फेमस नदियां हैं। अब नासिक जिले में त्रिम्बक पहाड़ियों से 670 मीटर की ऊंचाई पर एक वैतरणी नदी भी निकलती है, कालंदी नदी। का वैतरणी नदी पता चल गया, नासिक जिले में, महाराष्ट्र के नासिक जिले में त्रिम्बक की पहाड़ियों से। कालिंदी नदी बेलगांव जिले से निकलकर करवाड़ की खाड़ी में। बेदती नदी हुबली से निकलती है, धारवाड़ वाले एरिया से, और 161 किलोमीटर लंबा मार्ग तय करती है। शरावती नदी पश्चिम की ओर बहने वाली कर्नाटक की एक अन्य, शरावती किसमें बहती है? कर्नाटक में। तो जो ये शरावती रिवर्स है ना, इससे तो जो ये शरावती रिवर है, एक फेमस जलप्रपात जोग, जोग या गरसोप्पा जलप्रपात या महात्मा गांधी वाटरफॉल, ठीक है, ये वाटरफॉल आपका शरावती नदी पर ही है, जो कि कर्नाटक की एक फेमस रिवर है। शरावती कर्नाटक के शिमोगा जिले से निकलती है और इसका जल ग्रहण क्षेत्र 2209 वर्ग किलोमीटर है। तो देखो यहाँ पर दे भी दिया है इन्होंने, उस नदी का नाम बताओ जिस पर गरसोप्पा या जोग प्रपात है, तो वो और कोई नहीं है भाई, आपकी शरावती ही नदी है, जो कि कर्नाटक के शिमोगा जिले में जिसका उद्गम है। नेक्स्ट आती है गोवा। गोवा में दो प्रमुख नदियां आती हैं, एक तो मांडवी और दूसरी आती है जुआरी। केरल, केरल की जो तटरेखा छोटी है। केरल की सबसे बड़ी नदी भरतपुझा अन्नामलाई की पहाड़ियों से निकलती है, इसे पोनानी के नाम से भी जाना जाता है और ये रिवर आपके पाँच हज़ार तीन सौ सत्तानवे वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में बहती है और इसके जल ग्रहण क्षेत्र की तुलना में कर्नाटक की शरावती नदी के जल ग्रहण क्षेत्र, ये तो एनसीईआरटी वर्क देती रहती है अपना बीच बीच में। पेरियार पेरियार केरल की दूसरी बड़ी नदी है। देखो पहली सबसे बड़ी भरतपुझा जिसे पोनानी भी कहते थे केरल की, दूसरी है पेरियार। इसका जल ग्रहण क्षेत्र पाँच हजार दो सौ तिरतालीस वर्ग किलोमीटर है और आ यास्ता पूजा और पेरियार नदियों के जल ग्रहण क्षेत्रों में बहुत ही कम अंतर है। ये this is not important. Kerala की अन्य उल्लेखनीय नदी है पाम्बा। पाम्बा रिवर भी आपकी केरल की है, जो कि केरल में 177 किलोमीटर लंबा मार्ग तय करते हुए फिर आपकी वेम्बानंद झील में जा गिरती है। ये आपको कुछ दिखाया गया जल ग्रहण क्षेत्र, जिसे आप देख लेना, इससे कभी वैसे क्वेश्चन आता नहीं है। नेक्स्ट आती है पूर्व की ओर बहने वाली रिवर्स। प्रायद्वीप में बहुत बड़ी संख्या में जो नदियां हैं सहायक नदियों के साथ पूर्व की ओर भी बहती हैं। कुछ छोटी नदियां तो बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं, छोटी होने के बाद भी इनका अपना महत्व है, जैसे स्वर्ण रेखा नदी। तो भारत के जो उद्योग है ना, उन उद्योगों को बहुत सारा पानी इन्हीं नदियों से मिलता है, इन छोटी छोटी नदियों से, जैसे स्वर्ण रेखा, ब्राह्मणी, वामसंधारा, पेन्नार, पलार, वेगई, ये सारी की सारी रिवर्स इसके अंतर्गत आती है। नेक्स्ट इसमें आता है आपका नदी बहाव प्रवृत्ति। अब क्या आप जानते हो कि नदी में बहने वाले जल की मात्रा सारा साल एक समान नहीं रहती, इसमें ऋतुओं के साथ बदलाव आता रहता है। किस ऋतु में आप गंगा और कावेरी नदियों में सर्वाधिक प्रवाह की अपेक्षा कर सकते हो? एक रिवर्स की बात, एक नदी के चैनल में पूरे वर्ष पर्यंत जल प्रवाह के प्रारूप को नदी बहाव प्रवृत्ति कहते हैं, ठीक है। और उत्तर भारत की जो हिमालय से निकलने वाली नदियाँ वो बारहमासी है, क्योंकि वो अपना जल बर्फ से भी प्राप्त कर लेती हैं भाई। और इसके अलावा ये जो रिवर्स है वर्षा से भी पानी प्राप्त कर लेती है, तो हिमालय की नदियाँ बारहमासी है। और दक्षिण भारत की जो नदियाँ हैं वो आपकी हिमनदों से नहीं निकलती, उनकी बहाव प्रवृत्ति में उतार चढ़ाव देखा जा सकता है। मानसून में ये काफ़ी ज़्यादा पानी आ जाता है तो काफ़ी बहती है, और उसके बाद अलग अलग स्थानों पर इनमें अलग अलग चीज़ें होती हैं पानी की मात्रा। जल विसर्जन यानी डिस्चार्ज नदी में समय अनुसार जल प्रवाह के आयतन का माप होता है जल विसर्जन। इसे क्यूसेक्स यानी क्यूबिक फुट प्रति सेकंड या क्यू मैक्स क्यूबिक मीटर प्रति सेकंड में मापा जाता है जल विसर्जन को, डिस्चार्ज को। गंगा नदी में न्यूनतम जल प्रवाह जनवरी से जून की अवधि के दौरान होता है। अधिकतम प्रवाह अगस्त और सितंबर में होता है जब मानसून आ जाता है। सितंबर के बाद फिर कमी आती है और इसी प्रकार वर्षा ऋतु में जल प्रवाह की जो प्रवृत्ति है वो मानसून ही होती है, क्योंकि मानसून से यहाँ की नदियों को काफ़ी पानी मिलता है। गंगा द्रोणी के पूर्वी और पश्चिमी भागों में जो जल बहाव है तो जल बहाव में आपके काफ़ी प्रवृत्ति में चौंकाने वाले अंतर नजर आते हैं। बर्फ पिघलने के कारण गंगा नदी का प्रवाह मानसून आने से पहले ही काफ़ी बड़ा होता है। फरक्का में गंगा नदी का जो औसत अधिकतम जल प्रवाह होता है वो पचपन हज़ार क्यूसेक्स होता है, जबकि न्यूनतम तेरह सौ क्यूसेक्स होता है। तो जल प्रवाह में इतना अधिक अंतर के लिए बहुत सारे कारक उत्तरदायी होते हैं। ये आपका ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट इसका नहीं पड़ता, फिर भी मोटा मोटा पढ़ा देती हूँ। प्रायद्वीप की दो नदियों की प्रवाह प्रवृत्ति हिमालय की नदियों की तुलना में रोचक अंतर प्रस्तुत करती है, जैसे नर्मदा, एक आती है नर्मदा रिवर, इसमें जल विसर्जन का स्तर जनवरी से जुलाई तक कम रहता है। अगस्त में मानसून आ गया, पानी बढ़ जाता है, उफान पर आ जाती है। बहाव की गिरावट फिर अक्टूबर महीने से शुरू हो जाती है। अगस्त में उफान था और अक्टूबर में फिर पानी की गिरावट। तो इसका अधिकतम बहाव तेईस सौ क्यूसेक्स और न्यूनतम पंद्रह क्यूसेक्स होता है। गोदावरी में भी न्यूनतम जो अपवाह मई में और अधिकतम जुलाई अगस्त में होता है। वही है भाई मानसून आता है, जब मानसून आता है तो नदियों में पानी की मात्रा अधिक और फिर सितंबर के बाद धीरे धीरे पानी की मात्रा कम होती चली जाती है, तो ये चीज़ें चलती रहती है। नेक्स्ट आता है हमारा नदी जल उपयोग की सीमा। तो भारत की जो नदियां हैं प्रतिवर्ष जल की विशाल मात्रा का वहन करती है, लेकिन समय और स्थान की दृष्टि से इसका वितरण समान नहीं है। बारहमासी नदियां वर्ष भर जल का वहन करती है, परंतु अनित्य नदियों में, यानी जो आपकी सारा साल नहीं बहती, ऐसे रिवर्स में शुष्क ऋतु में बहुत कम जल रहता है। वर्षा ऋतु में तो अधिकांश जो जल है बाढ़ में चला गया, व्यर्थ हो गया, समुद्र में बह जाता है। और जब देश के एक कोने में बाढ़ आती है और दूसरा सूखाग्रस्त रहता है, ऐसा क्यों होता है? तो यह हमारी जल उपलब्धता की समस्या है, उसके प्रबंधन की, मैनेजमेंट की। जब पानी अधिक होता है ना तो उसको स्टोर करना चाहिए, ऐसे कुछ साधन अपनाने चाहिए गवर्नमेंट को, ताकि जल को स्टोर करके बाढ़ से रोका जाए और सूखे के टाइम पर हम उस जल को यूज़ कर सकें। तो जल आधिक्यों को जल की कमी वाली द्रोणियों में स्थानांतरित करके इस समस्या को समाप्त और कम किया जा सकता है। तो ये अध्यापक निम्न उदाहरणों की व्याख्या कर सकते हैं। तो मैं अध्यापक हूँ भाई, जैसे पेरियार आपका दिक परिवर्तन होना, डिवर्शन होना और इंदिरा गांधी नहर परियोजना, जैसे इस नहर परियोजना से राजस्थान में काफ़ी हरियाली छाई हुई है। और करनूर कुडप्पा नहर है, व्यास सतलुज लिंक नहर है आपके पंजाब में और हरियाणा में, और गंगा कावेरी लिंक नहर है। तो ये जितनी भी नहरें हैं इनसे सिंचाई करके सूखाग्रस्त इलाकों को कम किया जा रहा है। नेक्स्ट, ये कुछ हमारा इंपॉर्टेंट का नहीं है, अब इसमें इधर आ जाते हैं। तो यहाँ पर कुछ दिया हुआ है कि उत्तर भारत की नदियों में प्राप्त जलाधिक्य है और ये वाद विवाद करो, ये भाई नदियों में जल उपलब्ध नहीं है, नदी जल प्रदूषण है, ऋतुवत जल का असमान। तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ये आपके काम का नहीं है, जितना काम का था हमने पढ़ लिया। अब आपके लिए क्वेश्चंस, चैप्टर हो गया आपका कंप्लीट, पूरा टू पार्ट्स में आपने चैप्टर पूरा पढ़ लिया है, ठीक है।
लेसन थ्री पार्ट वन और पार्ट टू वीडियोस में। अब इन दो क्वेश्चंस के आंसर आप दोगे, जिसमें से पहला है बंगाल का शोक के नाम से कौन सी रिवर जानी जाती है? Gandak, Kosi, Son, Damodar. Second question is निम्न में से किस नदी की द्रोणी भारत में सबसे बड़ी है? सिंधु, गंगा, ब्रह्मपुत्र, कृष्णा। तो इन रिवर्स सॉरी इन क्वेश्चंस के आंसर आप कमेंट बॉक्स में देना, ठीक है? तो जो क्वेश्चंस के आंसर देगा मैं समझ जाऊंगी वो मेरी पूरी क्लास देख रहा है और अच्छी तरह से पढ़ रहा है और इंटरेस्टिंग है भाई, ठीक है? तो पढ़ लेना ज़रूर, अच्छी तरह से समझ लेना। हाँ, एक बार फिर कहूँगी, अगर क्लास अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और एक सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, ताकि सारी NCERT आप पढ़ सको। और इसके अलावा मैं क्वेश्चन सीरीज़ भी स्टार्ट करने वाली हूँ, तो उनको भी आप इजीली कर सको, ठीक है? तो फिर मिलेंगे, तब तक के लिए have a nice day. और हाँ, एक चीज़ और भाई, Paid course अवेलेबल है अब अचीवर्स अकेडमी ऐप पर। जो स्टूडेंट Paid course लेना चाहते हैं पीजीटी Geography और नेट Geography का, तो वो अचीवर्स अकेडमी app download करें और वहाँ से परचेज कर लें paid course Geography. Okay, bye bye.